हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग लगाने जा रहे हैं सबका इग्नोर मसल और मेरा फेवरेट मसल जो कि है थाई और साथ ही साथ ट्राइसेप। लेग में हम लोग क्वाड्स, काफ्स और हैमस्ट्रिंग तीनों को ट्रेन करेंगे बस पाँच एक्सरसाइज के साथ, और जो ट्राइसेप है उसको दो मसल दो एक्सरसाइज के साथ ट्रेन ट्रेन करेंगे वो भी अच्छे से।
लेग का जो पहला एक्सरसाइज है वह है Squat. Squat जो है यह कंपाउंड मूवमेंट है। इसका हम लोग पाँच सेट लगाएंगे आठ से बारह रेप रेंज के बीच में। पहला जो दो सेट होगा वह हमारा वार्म अप सेट होगा, जिसमें अपना मैक्सिमम वेट का 50 टू 60 परसेंट लोड करेंगे। वार्म अप के बाद हम धीरे धीरे बॉडी धीरे धीरे वेट को बढ़ाएंगे, हम अपने बारबल में वेट लोड करेंगे और उसके बाद रेप रेंज को कम करते चले जाएंगे। इसका लगाने का सही तरीका है वह यह है कि शोल्डर ग्रिप के जस्ट नीचे हमारा लेग का पोजिशनिंग होगा, हमारा बॉडी पूरा स्ट्रेट रहेगा, बैक और नेक जो है और दोनों एक एंगल में रहना चाहिए, दोनों स्ट्रेट रहेगा, वह मुड़ेगा नहीं। और स्लोली अपने हिप्स को नीचे लाएंगे और यह ध्यान रखें कि जब नीचे ले जाएंगे तो हमारा जो नी है, हमारा जो घुटना है वह बाहर की तरफ ना ज़्यादा आ जाए। उसके बाद फिर अपने लेग ड्राइव को यूज करके ऊपर ले जाएंगे। नीचे जाते समय सांस लेंगे और ऊपर जाते समय सांस छोड़ेंगे। जैसे कि बताया कि यह एक कंपाउंड मूवमेंट है, इसलिए क्वाड्स, हैम्स, ग्लूट्स के साथ साथ हमारा काफ मसल और हमारा जो एब्स है इसको भी यह ट्रेन करता है। प्राइमरी इसका लेग है और सेकेंडरी जो मैंने बताया। Squat लगाने के बाद हम लोग लेग प्रेस मशीन पे आ जाएंगे। इसका हम लोग चार सेट लगाएंगे आठ से पंद्रह रेप रेंज के बीच में। बस ध्यान रखें कि वेट ज़्यादा लोड ना करें। लोग करते हैं कि ज़्यादा वेट लगा लेते हैं और थोड़ा बहुत मूवमेंट करते हैं, वह कभी फ़ायदा नहीं करेगा। तो इसका हम लोग लाइट वेट यूज करेंगे और पूरा रेंज ऑफ मोशन ले जाएंगे। इसका लगाने का सही तरीका है, आप उस मशीन पर बैठ जाएँ और शोल्डर के जस्ट सामने हमारा लेग का पोजिशनिंग रहेगा। हम अपने हील से मशीन को पुश करेंगे और नी को पूरा खोलेंगे नहीं, नी जो है वो पूरा एक्सटेंड नहीं करेंगे, क्योंकि अगर नी पूरा खुलेगा तो सारा लोड है हमारे घुटने पे आ जाएगा, जो कि टूटने का डर टूटने का डर रहता है। ऊपर ले जाते समय यह हमारा क्वाड मसल को टारगेट करता है और नीचे लाते समय हमारा हैम्स को टारगेट करता है। अगर आप Squat हेवी नहीं लगा सकते हैं तो आप प्लीज़ आप लेग मशीन में लाइट वेट यूज करें और फुल रेंज ऑफ मोशन ले जाए। इससे आपका Squat भी इम्प्रूव होगा और साथ ही साथ यह बहुत ज़्यादा आपका जो हैम्स और और क्वाड्स है उसको यह इम्प्रूव करेगा। इसके बाद हम लोग डंबल स्टेप्स अप का तीन सेट लगाएंगे बारह रेप्स का। इसको लगाने के लिए दो डंबल लेंगे और बेंच के सामने आ जाएंगे। बॉडी हमारा पूरा न्यूट्रल रहेगा, अपर बॉडी पूरा स्ट्रेट, और अपने राइट लेग को 90 डिग्री बना के बेंच पे रखेंगे और दूसरे लेग को अपने हील से पुश करते हुए अपने अपने ग्लूट्स को कॉन्टैक्ट करते हुए ऊपर ले जाएंगे। ऊपर ले जाते समय सांस छोड़ेंगे और नीचे लाते समय सांस लेंगे। और उसके बाद जो हमारा दूसरा लेग है, हमारा जो राइट हो या लेग जिसको आप नीचे रखे हुए हैं, उसको हम लोग उसको हम लोग सपोर्ट के लिए ऊपर रख भी सकते हैं या फिर हम लोग उसको हवा में ही छोड़ सकते हैं। मेनली यह हमारा जो ग्लूट मसल है उसको टारगेट करता है। ऊपर ले जाते समय हम लोग सांस छोड़ेंगे और ग्लूट्स को कॉन्टैक्ट करेंगे। नीचे ले जाते समय हम लोग सांस लेंगे और अपने ग्लूट्स को रिलीज करेंगे, रिलैक्स करेंगे।
दोनों लेग से अल्टरनेट लगाने के बाद हम लोग लेग एक्सटेंशन मशीन पे आ जाएंगे। उसका हम लोग चार सेट लगाएंगे फेलियर तक। फेलियर हम लोग हिट करने का ट्राई करेंगे। फेलियर हिट करने का मतलब वो होता है कि पहले पहले हम एक हैवी वेट चूज कर लेंगे, उससे छः से आठ रेप या जितना हम ज़्यादा रेप ले जा सकते हैं उतना ले जाएंगे। जब लगे कि अब हमसे नहीं हो पाएगा तो फिर हम वेट को ड्रॉप करेंगे, फिर से अपना बेस्ट बेस्ट देंगे, उसके बाद फिर से लगे कि नहीं हो पाएगा फिर अपना ड्रॉप करेंगे। ऐसे कर, ऐसे करके तीन बार ड्रॉप करना है और इसका चार सेट लगाएंगे। इसका लगाने का सही तरीका है कि हम लोग मशीन पे बैठ जाएंगे, अपना पूरा बॉडी को न्यूट्रल कर न्यूट्रल कर लेंगे, हमारा पूरा स्पाइन स्ट्रेट रहेगा और अपने टोज को बाहर करके वेट को ऊपर की तरफ पुश करेंगे। जब हम ऊपर पुश करेंगे तो ध्यान रखें कि पैर को पूरा खोलना नहीं है। जैसे ही हम पैर पूरा खोलेंगे तो हमारा जितना लोड है वो घुटना पे आ जाएगा। घुटना जो नी है वो एक ज्वाइंट है जो दो मसल को कनेक्ट करता है। अगर उस पर ज़्यादा प्रेशर आ जाएगा, ज़्यादा उस पर हम लोग लोड देंगे तो उसका टूटने का चांस ज़्यादा रहता है। इसलिए मैंने लेग प्रेस में भी बताया है कि उसको ज़्यादा नहीं खोलना है, खोल के लॉक नहीं करना है। जैसे ही लॉक करेंगे 90 डिग्री आएगा, सारा लोड हमारा ज्वाइंट पे आ जाएगा, इसलिए हमको उसे लॉक नहीं करना है। आराम से ऊपर ले जाएंगे फील करके और उसके बाद स्लोली नीचे लाएंगे और स्लोली स्लोली नीचे लाकर छोड़ नहीं देंगे, एक प्रेशर फील करेंगे। ऊपर लेते जाते समय हम लोग सांस को छोड़ेंगे और नीचे लाते समय सांस लेंगे। यह हमारा क्वाड मसल को टारगेट करता है। क्वाड मसल जो हमारा सबसे बड़ा मसल होता है, जो हमारा थाई का जो सबसे सामने वाला मसल होता है, फ्रंट मसल जो सबसे ज़्यादा दिखता है, उस मसल को यह टारगेट करता है। तो इसको आप ज़रूर से ज़रूर लगाएं। इसके बाद हम लोग डंबल हैमस्ट्रिंग कर्ल लगाएंगे, दो सेट पंद्रह रेप्स का। अगर आपके जिम में हैमस्ट्रिंग कर्ल मशीन है तो बहुत बढ़िया, अगर नहीं है तो देसी जुगाड़ जो है हम लोग डंबल फंसा के लगा सकते हैं। इसमें हम अपने चेस्ट को डाउन रखेंगे और अपने दोनों टो के बीच में डंबल को अच्छी तरह से फंसा लेंगे ताकि ऊपर जाते समय यह गिरे नहीं। आप सपोर्ट के लिए बेंच को पकड़ सकते हैं। उसके बाद न्यूट्रल पोजीशन से डंबल को लिफ्ट करना है, ऊपर लेते जाते समय ग्लूट को एक्सक्यूज करना है और पूरा टेंशन हमें हैमस्ट्रिंग पे फील करना है, हैमस्ट्रिंग पे पूरा टेंशन देना है। अपने चेस्ट को नीचे की तरफ पुश करना है ताकि हमें लिफ्ट करने समय एक छोटा सा सपोर्ट मिल सके, हमारा बॉडी जो है वह स्टेबल रह सके। हैमस्ट्रिंग मसल को टारगेट करने के बाद अब बारी आता है काफ मसल को ट्रेन करने का। काफ मसल को ट्रेन करने के लिए हम लोग काफ रेजेज लगाएंगे, जिसका हम लोग तीन सेट और 20 से 30 रेप रेंज के बीच में लगाएंगे। इसमें हम हेवी वेट नहीं लगा सकते हैं, इसलिए हम लोग रेप रेंज जो है वह ज़्यादा रखेंगे। इसको लगाने के लिए आप मशीन यूज कर सकते हैं या फिर स्टैंडिंग में लगा सकते हैं। यह एक्सरसाइज हम तीन पार्ट में लगाते हैं। इसमें वो करते क्या है कि सबसे पहले तो ऊपर जाते हैं, जितना ज़्यादा हो सके ऊपर जाके अपने जो काफ मसल है उसको एक्सक्यूज करते हैं। उसके बाद वहाँ पे पॉज, वहाँ पे एक से दो सेकेंड के लिए रुकते हैं, फिर बीच में लाके, फिर बीच में लाकर जब न्यूट्रल पोजीशन रहेगा वहाँ पे रुकेंगे। उसके बाद ऊपर जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके हम अपने काफ मसल को स्ट्रेच करेंगे, उस पर होल्ड करेंगे, फिर बीच में होल्ड करेंगे, फिर नीचे लाकर अपने पूरे जो काफ मसल है उसको रिलैक्स कर देंगे और वहाँ पे जाकर होल्ड करेंगे। इसका जितना ज़्यादा हो सके आप रेप रेंज लगा। लेग मसल को अच्छे से ट्रेन करने के बाद बारी आता है ट्राइसेप का। ट्राइसेप एक छोटा सा मसल है, इसको हम दो से तीन एक्सरसाइज से हिट करेंगे और अच्छे से ट्रेन करेंगे। ट्राइसेप का पहला एक्सरसाइज है क्लोज ग्रिप बेंच प्रेस।
क्लोज ग्रिप बेंच प्रेस एक कंपाउंड मूवमेंट है ट्राइसेप के लिए। जैसे हम ट्रेडिशनल बेंच प्रेस लगाते हैं वैसे ही होगा, बस थोड़ा सा टेक्निक अलग रखेंगे। हम शोल्डर ग्रिप के थोड़ा सा अंदर या उसी के आसपास बारबेल को होल्ड करेंगे, हमारा एल्बो अंदर की तरफ पॉइंट करेगा। एल्बो के मूवमेंट है उसको हमें फिक्स करना है ताकि वह नीचे ना जा पाए। 90 डिग्री के बाद वह होल्ड हो सके। उसके बाद बारबेल को अपने लोअर चेस्ट के पास लाएंगे और फिर ऊपर की तरफ पुश करेंगे। नीचे ला के ट्राइसेप को स्क्यूज करना है जितना हो सके और ऊपर जाके रिलैक्स। यह कंपाउंड मूवमेंट है जो कि हमारा ट्राइसेप के साथ साथ चेस्ट और शोल्डर को टारगेट करता है। इस एक्सरसाइज का हम लोग चार सेट लगाएंगे आठ से बारह रेप रेंज के बीच में। ट्राइसेप का अब दूसरा एक्सरसाइज है बार पुश डाउन, जो कि एक आइसोलेशन मूवमेंट है। इसका हम लोग तीन सेट लगाएंगे आठ से पंद्रह रेप रेंज के बीच। इसको लगाने का सही तरीका है कि हम लोग केबल के सामने सीधा खड़े हो जाएंगे। आप चाहे तो थोड़ा सा बेंड कर सकते हैं ताकि रेंज ऑफ मोशन बढ़ जाए। हमारा अपर बॉडी पूरा स्ट्रेट रहेगा, हिप के सामने हमारा एल्बो रहेगा और शोल्डर से लेकर एल्बो तक पूरा लॉक हो जाएगा। बस हम अपने आर्म को मूव कर सकेंगे। बार को नीचे पुश करेंगे और ट्राइसेप को जितना ज़्यादा हो सके स्क्यूज करेंगे, फिर स्लोली ऊपर ले जाना है। ध्यान रखें कि 90 डिग्री से ज़्यादा ऊपर हमारा बार ना जा सके। 90 डिग्री तक होल्ड करेंगे और फिर से इसको रिपीट करेंगे। इसका हम लोग तीन सेट लगाएंगे आठ से पंद्रह रेप रेंज के बीच में। ट्राइसेप्स का जो लास्ट एक्सरसाइज है वह है ट्राइसेप बेंच डिप्स। इसका हम लोग दो सेट लगाएंगे, लेकिन फेलियर तक जितना ज़्यादा हो सके हम रेप रेंज लगाएंगे। इसके लिए हम बेंच के सामने बैठ जाएंगे, हमारा दोनों पैर आगे रहेगा और शोल्डर के सपोर्ट से नीचे जाएंगे 90 डिग्री तक, फिर ऊपर आएंगे, फिर नीचे जाएंगे और एक्सक्यूज करेंगे, रिलैक्स करेंगे। इसी को रिपीट करना है जितना ज़्यादा हो सके, कम से कम तीस तो आप जरूर लगाएं। तो आज का वर्कआउट यहीं पे ख़त्म हुआ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चेस्ट, बैक, बाइसेप, ट्राइसेप सबका वीडियो अपलोडेड है, आप वहां पे जाके देख सकते हैं या फिर मैं आई बटन पे दे दूंगा। और इस महीने तक मुझे 500 सब्सक्राइबर पूरा करना है। अगर अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you so much, keep grinding, keep growing.